हेलो एवरीवन, आज कई दिनों के बाद आपके लिए एक प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूँ मैं। इस प्रैक्टिस सेट में मैंने वो प्रश्न रखे हैं जो PCS और समीक्षा अधिकारी में बहुत बार आए हैं। कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो डायरेक्ट आपको बार बार देखने को मिलेंगे, कुछ ऐसे प्रश्न हैं जिन जो टॉपिक लगातार आपको प्रश्न क्वेश्चन में मिलेंगे, प्रश्न पत्र में मिलेंगे। उन टॉपिक के बिना पेपर आज तक हुआ ही नहीं है PCS समीक्षा अधिकारी का। यानी यूपीपीएससी के जो भी एग्जाम होंगे जिसमें उसने जीएस पूछी होंगी, इन टॉपिकों से प्रश्न आते ही आते हैं, तो इसको बहुत सीरियसली आप इस प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करें। ओके, तो पहला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस पदार्थ में प्रोटीन नहीं है? इसमें प्रोटीन नहीं है। तो सबसे पहले जो हमें आंसर एग्जैक्ट पता होते हैं उनको हमें सबसे पहले एलिमिनेट करते हैं, ऑप्शन को उनको हटाते हैं सबसे पहले। तो हम देखते हैं बाल और खुर, इनमें हमें पता है प्रोटीन पाई जाती है। कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? केराटिन। बाल और खुर में केराटिन प्रोटीन पाई जाती है। ठीक है, तो हट गए दो। स्पाइडर सिल्क यानी मकड़ी रेशम में भी प्रोटीन पाया जाता है, पाया जाता है फाइब्रोइन, फाइब्रोइन करके एक प्रोटीन स्पाइडर सिल्क में पाया जाता है। तो तीनों में पाया जाता है। हमारा आंसर हुआ कपास। कपास में कोई भी प्रोटीन नहीं पाया जाता है। आंसर हो गया ए, कपास। ओके, अगला प्रश्न, ये प्रश्न भी अभी दो बार आ चुका है PCS उन्नीस में और समीक्षा अधिकारी मेंस में था ये। सुपोषण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा से कथन सही है या है? या जल निकाय के पोषक तत्व संवर्धन की घटना है, या जल में घुले ऑक्सीजन को कम कर देता है। सुपोषण में क्या होता है, किसी तालाब किसी झील में पोषक तत्व संवर्धन होने लगता है, बहुत अधिक एल्गी जो होता है, शैवाल और लाइकेन वगैरह बहुत ज़्यादा डेवलप होने लगता है, और सब सभी जो भी होते हैं इसमें शैवाल जीव जंतु सबको ऑक्सीजन बहुत तेज़ी से चाहिए होता है, तो इससे ऑक्सीजन की कमी होने लगती है। तो इसमें दोनों सही हैं, सेम टू सेम प्रश्न PCS दो हज़ार उन्नीस और PCS समीक्षा अधिकारी मेंस में आ चुका, दोनों सही हैं, एक और दो दोनों सही हैं, बिल्कुल सही है। ओके, ये भी प्रश्न बहुत बार आया है, खूब आपने पढ़ा होगा अच्छे से, जिनको नहीं पता वो याद कर लें। निम्नलिखित में से किस शासक, यहाँ पे शासक होगा क, ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की? तो ये पाल वंश के शासक थे। पाल वंश बंगाल में ये क्षेत्र में था, विकसित हुआ, गोपाल इसके संस्थापक थे। तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की धर्मपाल ने। ओके, धर्मपाल ने, कई बार प्रश्न आया है ये। अगला प्रश्न है, ये भी प्रश्न खूब आता है, एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? जो भी सैटेलाइट भेजे जाते हैं उसमें विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? ठीक, तो ये पैनल लगे होते हैं कि ये है कि ये है, ये सौर पैनल होते हैं, सौर सेल होते हैं, तो इनसे ऊर्जा उसको मिलती है। इतना लंबा तार थोड़ी ना कोई भेजेगा, या वो वहाँ चलते रहते हैं तो कैसे चलते रहते हैं, क्योंकि पृथ्वी का या किसी भी ग्रह का चक्कर लगाएंगे तो सूरज की रोशनी पड़ेगी ही पड़ेगी, तो सौर सेल यानी सोलर पैनल लगे होते हैं जिससे वो बिजली बनाते हैं। ओके, ये प्रश्न बहुत बार आया है और यहाँ पे एक चीज़ आपको देखनी है कि इस तरीके का प्रश्न जरूर आएगा समीक्षा अधिकारी में। घटनाओं को सीरियल से लगाने का प्रश्न समीक्षा अधिकारी में जरूर आएगा, लगभग दो प्रश्न आएंगे, गलत नहीं होने चाहिए। 1885 से और 1947 तक की सबसे प्रमुख जो घटनाएं हैं उनको याद कर लीजिए। एकदम अगर गलती हुई तो आप बाहर, इसलिए कोई गलती नहीं। ओके, कालानुक्रम के हिसाब से लगाना, देखिए RO में इक्कीस में आया ये प्रश्न, PCS सत्रह में था, PCS इक्कीस में भी आया था ये प्रश्न। क्रिप्स मिशन, अगस्त प्रस्ताव, नेहरू रिपोर्ट, वेवेल योजना, ठीक है, सभी यहाँ पे हैं आपके सामने और आपको देखना है। तो क्रिप्स मिशन, क्रिप्स मिशन मार्च 1942 में आया। अगस्त प्रस्ताव 8 अगस्त 1940 में बना था। क्रिप्स प्रस्ताव अंग्रेजों की तरफ से लॉर्ड लिनलिथगो गवर्नर जनरल की तरफ से भारतीयों को प्रस्ताव दिया गया था। नेहरू रिपोर्ट 1928 में मोतीलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे, कई और भी कई लोग थे, सबने मिलकर बनाई थी। वेवेल योजना 1946, जून 1946 में आई थी। सीरियल लगाना, सबसे पहले घटना कौन सी घटित हुई है, तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं नेहरू रिपोर्ट, ठीक है, 1928 यानी तीन नंबर, ओके, तीन नंबर ए और बी में है। उसके बाद हम देखते हैं अगस्त प्रस्ताव 1940 यानी दो नंबर, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा पकड़ में आ रहा है। इसके बाद क्रिप्स मिशन 1942, फिर वेवेल योजना 1946, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। ठीक, ऐसे लगाने को आता है, बहुत अच्छे से याद आप लोग कर लीजिए। ओके, नेक्स्ट, कौन सा मिलान गलत है, RO इक्कीस में आया, इसके अलावा और भी कई बार आया, मुझे जो याद था वो मैंने लिख दिया, कई परीक्षाओं में आया है। मैंने जो किया वो आप कर सकते हैं, लगातार प्री मेरा निकलता है, आपका भी निकलेगा, निराश कतई मत होइए। यहाँ पर आप देख रहे हैं राज्यों को गठन के, उनके गठन के वर्ष के अनुसार आपको सही करना है प्रश्न, ठीक है। तो ऐसे राज्यों के गठन के वर्ष को मिलान करने को आता है, कौन सा मिलान गलत है यह आता है। आप एक लिस्ट बना लेंगे, आप एक लिस्ट बना लेंगे, भारत के सभी राज्यों के गठन की एक लिस्ट बना लें, एक लिस्ट हुई। मैं ऐसी बहुत सारी लिस्टें बताऊंगा और प्रश्न फंसेगा पक्का, तो वो कर लेंगे। तो इसमें देखते हैं क्या है, नागालैंड 1960 बिल्कुल गलत। नागालैंड जो हमारा बना था वो दिसंबर उन्नीस का है, उन्नीस सौ तिरसठ। झारखंड बहुत अच्छा है, सन 2000 में बना है, बिल्कुल सही है, पंद्रह नवंबर, पंद्रह नवंबर झारखंड बिल्कुल सही। तेलंगाना 2 जून 2014 का है, ये भी बिल्कुल सही। सिक्किम, सिक्किम के पीछे बहुत अच्छा है, इंटरेस्टिंग सा है, उन्नीस सौ पचहत्तर में बना है, बिल्कुल सही है।
तो पहले सबसे पहले इसका आंसर देख लेते हैं, गलत कौन सा था? नागालैंड वाला गलत है, हमारा आंसर ये हो गया। सिक्किम की बात करते हैं। सिक्किम मई उन्नीस सौ पचहत्तर में बना था। सबसे पहले पैंतीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर द्वारा सिक्किम भारत का एक सह राज्य बना, पैंतीसवें उन्नीस सौ चौहत्तर द्वारा। फिर छत्तीसवें उन्नीस सौ पचहत्तर में, छत्तीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचहत्तर में सिक्किम भारत का पूर्ण राज्य बना था। ओके, नेक्स्ट प्रश्न में चलते हैं। कौन सा मिलान गलत है? आर ओ में से किसमें आया? राजनीतिक दल और उनका वर्ष। एक लिस्ट ये आप लिख लिखते जाइए, एक लिस्ट बनेगी राजनीतिक दल, उनकी स्थापना वर्ष और संस्थापक। ठीक है, तो कौन सा मिलान गलत यहाँ पे हम लोग देखते हैं कौन सा मिलान गलत देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अठारह सौ पचासी बिल्कुल सही। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी। भारतीय जनसंघ उन्नीस सौ इक्यावन, वही आगे चलकर बीजेपी बन गई। भारतीय साम्यवादी दल 1925 बिल्कुल सही। इसके बाद यहाँ पे हम लोग देखते हैं चौथा ऑप्शन है ए आई ए डी एम के उन्नीस सौ पचहत्तर, ये गलत है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ये उन्नीस सौ बहत्तर में बनी है। जो पार्टी है ऑल इंडिया अन्ना द्रविड़ मुन्नेन कंग, कंगम कगडम करके बोलते हैं इसको, ए आई ए डी एम के उन्नीस सौ बहत्तर में बनी थी। इसके जो संस्थापक थे एम जी रामाचंद्रन थे। एम जी रामाचंद्रन तमिलनाडु के एक्टर थे, राजनीतिज्ञ थे, वो मुख्यमंत्री भी तमिलनाडु के रहे हैं, तो ये वाला गलत है। ठीक है, और जो तमिलनाडु में भी सरकार है वो डी एम के की है, डी एम के पार्टी की सरकार है, स्टालिन वहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और ए आई ए डी एम के की पार, ये पार्टी कौन सी जिसकी मुख्यमंत्री जयललिता जी रहा करती थी, जयललिता जी का निधन हो गया। ठीक है, वो पार्टी है उन्नीस सौ बहत्तर में बनी थी। बाकी सब सही है, यानी एक पार्टियों वाली लिस्ट आप बना लीजिए। अगला प्रश्न कौन सा मिलान गलत है? बहुत अच्छा प्रश्न, आरोप प्री दो हज़ार सोलह में आया, इसके अलावा भी कई बार आया है। सीधी सी बात है, सीधा एक लिस्ट आपको संविधान के भाग का बनाना है। नागरिकता भाग दो बिल्कुल सही है। ठीक है, संघ राज्य क्षेत्र सात बिल्कुल गलत है, यहाँ से आठ है। नगर पालिका भाग नौ बिल्कुल सही, निर्वाचन भाग पंद्रह बिल्कुल सही। संघ राज्य क्षेत्र भाग आठ में है। ठीक है, तो यही हमारा गलत था, ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है, नेक्स्ट अच्छा प्रश्न है नवा, देखिए ये बहुत बार आया, इसके बिना तो कोई पेपर होता ही नहीं है, इसको देख लीजिए। पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा जैव विविधता किस क्षेत्र में पाई जाती है? आयनवर्ती वर्षा वन किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? भूमध्य रेखीय क्षेत्र में पाए जाने वाले वनों को क्या कहते हैं? ठीक, बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत बार ये प्रश्न आया है, सभी के आंसर एक ही होगा, भूमध्य रेखीय सदाबहार वर्षा वन, भूमध्य रेखीय सदाबहार वर्षा वन। भूमध्य रेखा पर जो वन पाए जाते हैं, दक्षिण अमेरिका में अमेजन बेसिन, अफ्रीका में कांगो बेसिन और इंडोनेशिया तक लगातार यहाँ वर्षा होती रोज शाम को, और सदाबहार हैं वन, बहुत घने हैं वन, तीन लेयर में वन है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही है।
कौन सा मिलान गलत है? फिर से मिलान गलत है। अब यहाँ पे युद्ध वाली की लिस्ट आपको बनानी है। सारे युद्ध आप आधुनिक समय के युद्ध छोड़ दीजिए, वो तो लेने ही लेना है आपको। प्राचीन काल से जो भी युद्ध होंगे, दो तीन पन्ने की लिस्ट होगी, सब बना डालिए। मुगल काल, सल्तनत काल के युद्ध, तब आपका काम हो पाएगा। काम करना पड़ेगा। और कई लोग उल्टा सीधा पढ़ते चले जाते हैं, तभी नहीं हो पा रहा। तो भाई एक स्मार्टनेस दिखाइए, ठीक। यहाँ पे देखते हैं मिलान गलत क्या है। कन्नौज युद्ध 1545 बिल्कुल गलत है। चंदेरी युद्ध 1528, चंदेरी युद्ध 1528 बाबर मेदिनी राय, तालीकोटा पंद्रह सौ पैंसठ, चौसा युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस हुमायूं और शेरशाह, कन्नौज युद्ध पंद्रह सौ चालीस हुमायूं शेरशाह। ओके, तो ये हमारा आंसर हो गया ए, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे अंत में घटित हुई? फिर घटना वाला प्रश्न आया, बहुत घटनाओं वाले प्रश्न आते हैं। गांधी इरविन समझौता पाँच मार्च 1931, पूना पैक्ट 1932, साइमन कमीशन गठन 1927, सविनय अवज्ञा आंदोलन। और सविनय अवज्ञा की शुरुआत कब हुई? सविनय अवज्ञा जो आंदोलन था उसकी शुरुआत हुई है 1930 में, जब दांडी मार्च की शुरुआत हुई है मार्च 1930 में, ठीक है। तो सबसे अंत में क्या घटित घटित हुआ भैया? तो सबसे अंत में हुआ है बत्तीस, हाँ, पूना पैक्ट। गांधी जी गांधी इरविन समझौता इकतीस, पूना पैक्ट बत्तीस, साइमन कमीशन सबसे पहले आ गया, फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन आया, फिर गांधी समझौता, सबसे अंत में पूना पैक्ट। ओके, बारहवां प्रश्न, भारत में मानसून की उत्पत्ति निम्नलिखित में से किस पवन द्वारा होती? तो मानसून जो आता है भारत में किन पवन द्वारा आता है? तो दक्षिण पश्चिम, ठीक, दक्षिण पश्चिम पवन द्वारा मानसून आता है, उससे वर्षा होती है। उत्तर पूर्व द्वारा जो है वो अभी वर्षा हो रही इस समय उसमें जाड़े में, कहाँ पर? तमिलनाडु। ये उत्तर पूर्वी पवन या उत्तर पूर्वी मानसून या लौटता हुआ मानसून कहा जाता है। आजकल अखबारों में आप पढ़ लीजिए, सर्च करके देख लीजिए, तमिलनाडु में बाढ़ आई हुई है, बहुत अफरा तफरी मची हुई है। ओके, निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है? यहाँ पर भी मिलान गलत है। अब यहाँ पर आपको क्या पता चल रहा है, एक तरफ देश है, उनकी राजधानी है, तो एक देश और राजधानी की लिस्ट बना लीजिए जो आपको नहीं पता है, पक्का एक प्रश्न फंसेगा। जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनको आपको पढ़ना ही पढ़ना, रट्टा मारना है। मिलान कौन सा गलत है? म्यांमार की राजधानी यंगून बिल्कुल सही, कंबोडिया की राजधानी नामपेन बिल्कुल सही, वियतनाम की सेरी बंदर बिल्कुल गलत, लाओस की वियनतियान बिल्कुल सही। ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर है इसमें, ऑप्शन नंबर सी इसमें आंसर है। वियतनाम की राजधानी क्या है? हनोई।
हनोई वियतनाम की राजधानी। सेरी बंदर ब्रुनेई की राजधानी है। ब्रुनेई एक एशिया का बहुत छोटा सा देश है जो बोर्नियो द्वीप पर है। बोर्नियो एक द्वीप है जिसपे तीन देश का अधिकार है। ब्रुनेई उसमें एक देश है, सबसे ज़्यादा विस्तार इंडोनेशिया का है और उसके बाद मलेशिया का भी थोड़ा पार्ट है, ठीक है। तो सी वाला हमारा आंसर है, ये मिलान गलत है। फिर से कौन सा मिलान गलत है? ये उत्तर प्रदेश की बात आ गई, ये भी प्रश्न दो तीन बार आ चुका है। मेला है एक तरफ, एक तरफ जिले हैं, किस जिले में कौन सा मेला लगता है उसमें गलत कौन सा है। नीचे से देखते हैं, डी ददरी मेला बलिया बिल्कुल सही, बटेश्वर मेला आगरा बिल्कुल सही, कामपिल्ली मेला फर्रुखाबाद बिल्कुल सही, देवी पाटन मेला गोंडा नहीं बिल्कुल गलत, बलरामपुर। देवी पाटन मेला जो है बलरामपुर में एक जगह है तुलसीपुर, तुलसीपुर में देवी माता जी का मंदिर है, माँ पाटेश्वरी देवी, ठीक है, उनका मंदिर है। तो ये हमारा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। ओके, वायुमंडल की संरचना सबसे निचली परत कौन सी है? तो वायुमंडल की संरचना सबसे निचली परत कौन सी है? ट्रोपोस्फियर। अंग्रेजी में आ गया था जब शुरू में पहली बार तो लोगों का गलत हो गया था, जबकि हिंदी में सबको पता था। क्षोभ मंडल, तो क्षोभ मंडल को ट्रोपोस्फियर कहते हैं, स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल को कहते हैं, मेसोस्फीयर मध्यमंडल को, आयनोस्फीयर आयन मंडल को कहते हैं। ओके, वन अनुसंधान संस्थान स्थित है, बहुत बार प्रश्न आया वन अनुसंधान संस्थान देहरादून, बहुत बार आया, याद कर लीजिए जिनको नहीं पता है। निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है? फिर मिलान गलत, जैव आरक्षित क्षेत्र और राज्य, यानी बायोस्फीयर रिजर्व और राज्य। देखते हैं हम लोग, नोकरेक मेघालय बिल्कुल सही, मानस असम बिल्कुल सही, सिमलीपाल आंध्र प्रदेश बिल्कुल गलत, अगस्त्यमलाई केरल बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर सी हमारा गलत है, हमारा आंसर हो गया। सिमलीपाल कहाँ पे है? उड़ीसा में है। सिमलीपाल उड़ीसा में है। सिमलीपाल इसलिए नाम पड़ा क्योंकि वहाँ पे सेवन के वृक्ष ज़्यादा है। ओके, अठारह प्रश्न, कौन सा कूट सही है? फिर देखो बी ओ दो हज़ार बीस में आया था, इसके अलावा भी कई जगहों पे आया है। नगर और नदियाँ, विश्व के प्रमुख देशों की, विश्व के जो देश हैं, प्रमुख देश और भी देश जिनकी राजधानी किसी नदी पे बसी है, जैसे दिल्ली यमुना पे, ठीक है, लंदन टेम्स नदी पे, ठीक है, वाशिंगटन डीसी पोटोमैक, ठीक है। तो इस तरीके से वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं वो प्रश्न। नगर, विश्व के प्रमुख नगर या राजधानियाँ और किस नदी पे बसे, इसकी एक लिस्ट बनाएंगे आप, याद रख लीजिए। तो पेरिस यहाँ पे मिलान करना है, उसका कूट भी नीचे दिया है, तो हम लोग इसको देख लेते हैं कौन सा इसमें प्रश्न जाएगा। पेरिस जो फ्रांस की राजधानी है जाएगी सीन नदी पर। किंशासा जो कि पराग्वे की, ए, उसमें डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो की राजधानी है किंशासा, और ये कांगो नदी पर है। बैंकॉक जो हमारा थाईलैंड उसकी राजधानी, ये चाओ फ्राया नदी। एसुनसियन पराग्वे की राजधानी है, ये जाएगी पराग्वे नदी। तो ए जाएगा डी के साथ, ए जाएगा चार नंबर के साथ, तो ए चार, बी तीन और सी दो सी एक, सी एक, एक में जा रहा है तो यहाँ पे ए जाएगा चार के साथ, ओके, तो बी जाएगा सी के साथ, ओके, और सी जाएगा दो के साथ। यहाँ पे तो ऐसे मिल नहीं पा रहा, आप इसको ध्यान कर लीजिए, ये यही है सही मिलान। पेरिस चीन के साथ है, किंशासा कांगो पे है, बैंकॉक चाओ फ्रायो, एसेंशियन पराग्वे नदी पर है। ओके, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा जापान के चार प्रमुख द्वीपों का उत्तर से दक्षिण सही क्रम प्रदर्शित करता है? ये प्रश्न खूब आया है और इसमें गलती हो जाती है, मत करिए गलत। इसको एक बार छोटे से मैप पन्ने पे एक मैप बना लीजिए छोटा सा, जापान का कोई गलती मत करिएगा। उत्तर से दक्षिण चलेंगे तो होकेडो, होन्सो, शिकोकू, क्यूशो, तो Hokkaido, Honshu, Shikoku, Kyushu, option number D बिल्कुल सही है। ठीक है, ये आंसर है कौन सा, डी वाला, Hokkaido, Honshu, Shikoku, Kyushu. Okay, Uttar Pradesh के निम्नलिखित नगर में किसमें भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान है? ये भी खूब प्रश्न आया है, कई बार प्रश्न आया है, तो इसका आंसर आप जानते हैं, मैं कानपुर। उत्तर प्रदेश दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में है। कौन सा मिलान गलत है? ये घास के मैदान है, इन पे भी प्रश्न आता है। ओके, तो इनको देख लीजिए, लानोज वेनेजुएला, ठीक है, लानोज वेनेजुएला बिल्कुल सही, वेल्ड साउथ अफ्रीका बिल्कुल सही, कैंटाबरी न्यूजीलैंड में है बिल्कुल सही, पुस्टाज चीन बिल्कुल गलत है, पुस्टाज हैं हंगरी में, पुस्टाज घास के मैदान हंगरी में, ऑप्शन नंबर डी हमारा गलत है, ये हमारा आंसर है। ओके, भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक का मुख्यालय सीडीबी का मुख्यालय बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छा है, सरल है, जिन्हें नहीं पता वो देख लें। सीडीबी का मुख्यालय है लखनऊ में, जवाहर भवन के पास है, ठीक है, लखनऊ में है। ओके, किसी राज्य के राज्यपाल संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत विधानमंडल के अवकाश के दौरान अध्यादेश जारी कर सकते हैं? सीधा प्रश्न है कि राज्यपाल का अध्यादेश किस अनुच्छेद में है, बहुत बार प्रश्न आ चुका है, अनुच्छेद 213, राज्यपाल का अध्यादेश अनुच्छेद 213। ओके, इनमें से कौन सा दर्रा पश्चिम घाट पर्वत श्रृंखला में नहीं है? भोरघाट, थालघाट, पालघाट, खैबर। तो भोरघाट है, थालघाट भी है, पालघाट भी है। पालघाट केरल और तमिलनाडु के बीच में है। रास्ता बनाता है खैबर दर्रा, खैबर दर्रा जो है अफगानिस्तान पाकिस्तान के बीच में है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो गया, यही नहीं है पश्चिमी घाट में। सूची एक सूची दो मिलानी है, मिलान का ऑप्शन यहाँ पे हम लोग को देखना है। ये भी कई बार प्रश्न आ चुका है, same to same cut copy paste करता है यूपीपीएससी। तो हम लोग देख लेते हैं, खेल का सामान हमें मिलता है मेरठ में, दिया सलाई बनती बरेली में, पीतल का सामान मुरादाबाद, लकड़ी नक्काशी सहारनपुर। तो ए का हो गया चार, ए का हो गया तीन और बी का चार, ए तीन बी चार, यहाँ मिल रहा, नीचे भी मिल रहा है। उसके बाद सी एक, तो सी एक ऑप्शन नंबर बी हमारा सही है। ओके, ये हमारा बी सही है। ओके, कौन सा मिलान गलत है? यहाँ पर भी देखिए, ये भी प्रश्न खूब आता है, कई बार आया है। पारा मिनीमाता बीमारी बिल्कुल सही, nitrate ion blue baby syndrome हो जाता है बिल्कुल सही, कैडमियम इटाई इटाई रोग बिल्कुल सही, फ्लोराइड आयन से अपच होता है बिल्कुल गलत, यही हमारा आंसर है। ऑप्शन नंबर डी गलत है, बाकी सब सही हैं, इसको याद कर लीजिए, ये भी कई बार आया है। कौन सा मिलान गलत है? अब ये देखिए बहुत अच्छा प्रश्न आया है, राज्य और एक तरफ राज्यसभा की सीटें, ठीक, एक तरफ राज्य दूसरी तरफ राज्यसभा की सीटें हैं, तो लोकसभा की सीटें और राज्य, राज्यसभा की सीटें और राज्य, ये आप देख लीजिएगा, एक लिस्ट बना लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, ये भी प्रश्न दो तीन बार आ चुका है। उत्तर प्रदेश में इकतीस सीटें बिल्कुल सही, राजस्थान में दस सीटें बिल्कुल सही, पंजाब में सात सीटें बिल्कुल सही, मध्य प्रदेश में बीस सीटें नहीं ग्यारह हैं, तो हमारा ए गलत है, मध्य प्रदेश में ग्यारह सीटें हैं, बाकी सब सही हैं। ओके, चलो नेक्स्ट, फिर कौन सा मिलान गलत है? ये जो विद्रोह हैं इनकी भी एक लिस्ट बना लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, एकदम रटना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा, क्योंकि ईयर का मिलान करवाते हैं और बहुत बार ये प्रश्न आया है, बहुत ही बार। दो पन्ने में लिस्ट है मेरे पास, आप उसको बना लें। देखिए क्या क्या करना है, मिलान कौन सा गलत ढूंढना है। पावना विद्रोह अठारह सौ तिहत्तर बिल्कुल सही, दक्कन विद्रोह अठारह सौ पचहत्तर बिल्कुल सही, संन्यासी विद्रोह अठारह सौ चौरानवे बिल्कुल गलत, और कोल विद्रोह है अठारह सौ इकतीस बिल्कुल सही। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी सही है, यानी यही मिलान गलत है। संन्यासी विद्रोह की शुरुआत हुई थी सत्रह सौ तिरसठ से अठारह सौ, सत्रह सौ तिरसठ से अठारह सौ के बीच संन्यासी विद्रोह की शुरुआत हुई थी। ओके, ये शंकराचार्य के अनुयायी थे संन्यासी विद्रोह के जो साधु संत थे। ओके, फिर कौन सा मिलान सही नहीं है, ये भी प्रश्न आया था सेम। तो इस तरीके से विद्रोह वाले खूब प्रश्न आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी देख लीजिए क्या है। तो संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन बिल्कुल सही, कोल विद्रोह अठारह सौ इकतीस बिल्कुल सही, खासी विद्रोह अठारह सौ उनतीस बिल्कुल सही, अहोम विद्रोह अठारह सौ पंद्रह बिल्कुल गलत। अहोम विद्रोह जो था अठारह सौ अट्ठाईस में हुआ, ठीक है। तो ये डी ऑप्शन नंबर डी हमारा सही है। अहोम विद्रोह अठारह सौ अट्ठाईस, अठारह सौ पंद्रह नहीं था। ओके, ये भी प्रश्न खूब आया है। तीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किस देश समूह की सीमा इजराइल से लगती लगी हुई है? तो इजराइल एक पश्चिमी एशिया का देश है जिससे लगता है, जिसकी सीमा लगती है लेबनान से, सीरिया से, जॉर्डन से, मिस्र से। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। लेबनान, सीरिया, जॉर्डन, मिस्र ये देश लगते हैं इजराइल से। तुर्की नहीं लगता है, साइप्रस नहीं लगता है, यहाँ भी तुर्की नहीं लगता है, तुर्की इसमें भी नहीं लगता है। लेबनान, सीरिया, जॉर्डन, मिस्र, ऑप्शन नंबर ए सही है। ओके, निम्नलिखित सेल है, सेल क्रमों है, क्रमों में से कौन भारत का नब्बे प्रतिशत से अधिक कोयला प्रदान करता है? तो बहुत अच्छा प्रश्न है, आप जानते हैं गोंडवाना क्रम, ये प्रश्न भी खूब आया है। सबसे अधिक कोयला कहाँ पे? गोंडवाना क्रम की चट्टानों में।
दाचीगम राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से, दाचीगम राष्ट्रीय उद्यान का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो ये भी प्रश्न खूब आया है, अच्छा है। दाचीगम राष्ट्रीय उद्यान जो हमारा है जम्मू कश्मीर में है। यहाँ पे कौन सा प्राणी जीव पाया जाता है? कश्मीरी स्टैग या हंगुल। दो बार आ चुका है, दो हज़ार अठारह PCS में अभी आया था, उसके बाद ही आया है लगातार कश्मीरी स्टैग या हंगुल। नेशनल पार्क आप याद कर लीजिए। निम्नलिखित नदियों में से किसके मुहाने पर पंछी के पंजे की आकृति का डेल्टा बनता है? बहुत बार आया प्रश्न। पंछी के आकृति का डेल्टा किस नदी का है? बहुत बार प्रश्न आ चुका है, याद कर लीजिए। मिसिसिपी नदी। मिसिसिपी नदी अमेरिका की, संयुक्त राज्य अमेरिका की एक नदी है। मिसिसिपी और मिसौरी को मिलाकर बनी है। इसका जो डेल्टा है वो पंजी के पक्षी के पंजे के आकार का है और मैक्सिको की खाड़ी में ये गिरती है। ठीक है। हाथी गुम्फा अभिलेख किस शासक के विषय में जानकारी का स्रोत है? जानकारी का स्रोत है तो हाथी गुम्फा अभिलेख स्रोत है खारवेल के बारे में, राजा खारवेल के बारे में जानकारी का स्रोत है। खूब आया प्रश्न। इसके बाद आइंस्टीन को निम्नलिखित में से किस सिद्धांत के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? ये भी प्रश्न खूब आया है, उसको आप जान लीजिए। आइंस्टीन के सिद्धांत कई हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन किसके लिए दिया गया था ये आप जान लीजिए। ये प्रश्न आता है। तो आइंस्टीन को 1921 में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार दिया गया था प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए, जबकि उनके सबसे प्रमुख जो खोज है, सिद्धांत है, सापेक्षता का सिद्धांत माना जाता है, लेकिन उनको प्रकाश विद्युत प्रभाव के सिद्धांत के लिए 1921 में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ये भी प्रश्न देखिए छत्तीसवां खूब आया है, समझ लीजिए इस चीज़ को। सबसे अधिक स्थिर पारिस्थितिक तंत्र कौन सा है? अब यहाँ पे इसका मतलब क्या है? स्थिर पारिस्थितिक तंत्र मतलब मरुस्थल जो क्षेत्र है, मरुस्थली पारिस्थितिक तंत्र है, कभी खत्म हो सकता है। मरुस्थल पे पेड़ लगा दीजिए और सारी चीज़ें कर लीजिए, हो सकता है मरुस्थल खत्म हो जाए, ऐसे हुआ भी है दुनिया में। पर्वतीय क्षेत्र है, भूकंप ज्वालामुखी आ गया या पर्वत खत्म हो गया, जैसे कि अरावली खत्म हो रहा है धीरे धीरे करोड़ों सालों में खत्म हो सकता है। वन वन आप काट सकते हैं, ठीक है, सब खत्म हो सकता है। लेकिन स्थिर पारिस्थितिक महासागर को नहीं सुखाया जा सकता है, ना खत्म किया जा सकता है। सबसे स्थिर पारिस्थितिक तंत्र कौन सा है? ए, महासागर। ओके, कौन सा मिलान गलत है? यहाँ पे एक तरफ पुस्तकें, एक तरफ लेखक हैं। सल्तनत काल और मुगल काल, ठीक है, जो भी हमारा मध्यकालीन इतिहास है और आधुनिक इतिहास जो भी हमारे क्रांतिकारी रहे, उनकी पुस्तकें, उनके लेखक, आप एक दो, इसकी भी दो तीन लिस्ट बना लीजिए, याद कर लीजिए बहुत अच्छे से। तबकात नासिरी मिन्हाज उस सिराज की है, बिल्कुल सही। तारीख फिरोज शाही शम्स सिराज अफीफ की है, बिल्कुल सही। तुगलकनामा इब्न बतूता की नहीं है, बिल्कुल गलत। हुमायूं नामा गुलबदन बेगम, बिल्कुल सही। तुगलकनामा अमीर खुसरो की है, ओके, इसे तूती हिंद कहा जाता है। पटियाली में जन्म हुआ था बारह सौ तिरपन में, ठीक है, किसका? अमीर खुसरो का। इब्न बतूता, इब्न बतूता ये मोरक्को के थे, यात्री थे, तेरह सौ तैंतीस में मोहम्मद बिन तुगलक के समय में इंडिया आए थे। इनकी किताब का नाम है किताबुल रेहला। ओके, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा गलत है, ये हमारा आंसर हो गया। ओके, अड़तीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे अंत में घटित हुई है? तो सबसे अंत में घटित घटना अभी हम लोग चेक कर लेते हैं, अच्छे से सभी लिख लेते हैं, लिख लेते हैं। साइमन कमीशन बना 1927 में, जलियांवाला बाग तेरह अप्रैल 1919, महात्मा गांधी दांडी यात्रा 1930, फिरोज शाह मेहता का निधन 1915। तो सबसे अंत में क्या हुआ? पंद्रह, उन्नीस, सत्ताईस, तीस दांडी यात्रा, गांधी की, गांधी जी की दांडी यात्रा इस, इन चारों में सबसे अंत में हुई घटित हुई घटना है। ओके, अगला प्रश्न, कौन सा मिलान गलत है? अब यहाँ पर मध्य एशिया के जो देश हैं इनकी राजधानी का मिलान करना है। मध्य एशिया के जो देश हैं उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान वगैरह, इनकी राजधानी का मिलान ये प्रश्न आयोग के कंप्यूटर में है। <laughs> हर बार वो घुमा देता है चक्का तो ये प्रिंट हो जाता है कभी ना कभी। तो उनके पास स्टोर है, ये भी आता है, आप इसको गलत बिल्कुल ना करें। डी से देखते हैं नीचे से, तुर्कमेनिस्तान राजधानी अश्काबाद बिल्कुल सही, किर्गिस्तान बिश्केक बिल्कुल सही, ताजिकिस्तान दुशांबे बिल्कुल सही, उज्बेकिस्तान अस्ताना बिल्कुल गलत। उज्बेकिस्तान की राजधानी है ताशकंद, ठीक है, और जो अस्ताना है वो राजधानी है कजाकिस्तान की। किसकी है? कजाकिस्तान की। ताशकंद उज्बेकिस्तान की राजधानी है। ऑप्शन नंबर ए गलत था, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। चालीसवां प्रश्न है, कौन सा मिलान गलत है? ये सांता आना, हबूब, यामो, मिस्ट्रल ये स्थानीय पवनें हैं। किस क्षेत्र में चलती हैं, किस देश में चलती हैं, उनका मिलान करने को आता है। ये प्रश्न भी आया है कई बार। सांता आना कैलिफोर्निया में बिल्कुल सही, हबूब सूडान बिल्कुल सही, यामो जापान बिल्कुल सही, मिस्ट्रल ऑस्ट्रेलिया बिल्कुल गलत है, यही हमारा आंसर है। मिस्ट्रल यूरोप में चलती भूमध्य सागर से इटली और, अ, स्विट्जरलैंड की ओर। ओके, ऑस्ट्रेलिया में ब्रिक फील्डर चलती है, ब्रिक फील्डर। ओके, विश्व के निम्नलिखित प्रदेशों में किसमें खट्टे रसीले फलों का उत्पादन बहुत विकसित, उत्पादन का जो कृषि है बहुत विकसित हुई है, ये भी प्रश्न खूब आया है। विश्व में कौन सा क्षेत्र किस प्रकार की जलवायु जहाँ पर खट्टे रसीले रसदार फल बहुत होते हैं, अंगूर, जैतून, संतरा, मौसमी बहुत होते हैं, वो क्षेत्र है भूमध्य सागरीय प्रदेश। भूमध्य सागर के किनारे किनारे जो भी एरिया है और बहुत अंगूर होता है, जैतून होता है, ठीक है। इटली है, फ्रांस है, पुर्तगाल है, इधर अफ्रीका का मोरक्को है, यहाँ पर बहुत ये सब होता है, इसीलिए वो सब एरिया में वाइन बनती है अंगूर की। ओके, निम्नलिखित में से कौन भारतीय नवीनतम पर्वत श्रेणी है? नवीनतम पर्वत श्रेणी, अभी सबसे पुरानी सबसे प्राचीन अरावली आप जानते हैं, पर इनमें से सबसे नवीन कौन है? वो है हिमाद्री। अब आप सोच रहे हैं हिमाद्री कौन है भाई? हिमाद्री, हिमालय को हिमाद्री कहा जाता है, ओके, और पश्चिमी घाट को सह्याद्री कहा जाता है। हिमालय को हिमाद्री, पश्चिमी घाट को सह्याद्री। आप याद कर लें, समझ लें।
कौन सा मिलान गलत है? राष्ट्रीय उद्यान, ये भी आपको याद करना है, रट्टे मारना है, बहुत अच्छे से प्रश्न आता है। कौन सा गलत मिलान हुआ है? इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ बिल्कुल सही, मोल्लेम राष्ट्रीय उद्यान गोवा में है बिल्कुल सही, कालेसर राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान बिल्कुल गलत, बेतला राष्ट्रीय उद्यान झारखंड बिल्कुल सही। ऑप्शन नंबर सी हमारा गलत है। ये हमारा आंसर कालेसर राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा में है। कालेसर राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा में है, जबकि राजस्थान में केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान है, सरिस्का नेशनल पार्क है, भरतपुर में नेशनल पार्क है, ठीक है। अगला प्रश्न चौवालीसवां, मौर्य काल में एग्रोनोमोई अधिकारी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित था? ये भी प्रश्न दो बार आ चुका है। एग्रोनोमोई अधिकारी जो मौर्य काल का था उसका कार्य था मार्ग निर्माण, ठीक है, मार्ग निर्माण अच्छे से याद कर लीजिए। कौन सा मिलान गलत है? फिर से भाग वाली बात आ गई, ठीक है। तो यहाँ पे भाग हम लोग देखते हैं, मूल कर्तव्य भाग चार का में है, ये बिल्कुल सही। राज्य भाग छः में, महान्यायवादी भाग तेरह बिल्कुल गलत, संघ और राज्य क्षेत्र के अधीन सेवाएँ भाग चौदह में बिल्कुल सही। ऑप्शन नंबर सी हमारा गलत है, ये हमारा आंसर है। भारत का महा जो न्यायवादी है वो अब भाग तेरह में नहीं, संघ के साथ भाग पाँच में आता है। ओके, भाग पाँच में आता है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद नागरिकता से संबंधित है? तो नागरिकता से संबंधित कौन से अनुच्छेद हैं? पाँच से ग्यारह, याद कर लीजिए बिल्कुल, पाँच से ग्यारह के बीच नागरिकता का वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न, इको मार्क प्रतीक निम्नलिखित में से किस संबंध है, किससे संबंधित है? इको मार्क कई बार प्रश्न आया है, गलती कतई ना करें। आंसर क्या होगा? पर्यावरण के लिए सुरक्षित सामग्री। पर्यावरण के लिए संबंधित जो भी उत्पाद हैं पर्यावरण के लिए सुरक्षित हैं उन्हें इको मार्क दिया जाता है, प्रतीक दिया जाता है। ओके, कौन सा मिलान गलत है? ये भी साइंस का प्रश्न खूब आया है, इसको भी आप समझ लें, याद कर लें, बना लें इस तरीके की एक लिस्ट। सिरका में उपस्थित अम्ल एसिटिक अम्ल बिल्कुल सही। हड्डियों में उपस्थित यौगिक कैल्शियम फास्फेट बिल्कुल सही। दूध का खट्टा और नाइट्रिक अम्ल बिल्कुल गलत। आमाशय में उपस्थित अम्ल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बिल्कुल सही। ऑप्शन नंबर सी हमारा गलत है, हमारा आंसर है। दूध में कौन सा अम्ल होता है? लैक्टिक अम्ल होता है, दूध में लैक्टिक एसिड होता है। ओके, उनचासवां प्रश्न है, कौन एक अनवीनीकृत ऊर्जा स्रोत है? ये भी प्रश्न खूब आया है। अनवीनीकृत सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, पेट्रोलियम, बायोगैस। तो पेट्रोलियम इसका आंसर है। नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत कौन से होते हैं? जो असीमित मात्रा में है, जो प्रदूषण नहीं फैलाते हैं, जो कभी खत्म नहीं होंगे। सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, बायोगैस। ठीक, अनवीनीकृत पेट्रोलियम है, सीमित है, जो खत्म हो जाएगा। पेट्रोलियम है, कोयला है, ठीक है, ये सब खत्म हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर है। अंतिम प्रश्न और अच्छा प्रश्न है, ये भी दो बार आ चुका है। राष्ट्रीय उद्यानों में अनुवांशिक विविधता का रखरखाव किया जाता है इन सिचु कंजर्वेशन द्वारा, आंसर यही है, इन सिचु कंजर्वेशन द्वारा, इन सिचु संरक्षण द्वारा। जब आप किसी जीव को, किसी प्लांट को उसके घर में ही संरक्षित करते हैं जहाँ उसने जन्म लिया है, इसको इन सिचु संरक्षण कहते हैं, इन सिचु कंजर्वेशन कहते हैं। जब आप किसी बच्चे को, किसी जीव को, किसी प्लांट को प्रयोगशाला में, बोटेनिकल गार्डन में ले जाके उसका संरक्षण करते हैं, तब उसे एक्स सिचु संरक्षण कहला कहते हैं। ठीक, तो ऑप्शन नंबर ए सही है। तो ये पचास प्रश्न थे, बहुत इंपॉर्टेंट थे, अच्छे से देख लें, समझ लें, नोट्स बना लें, जो जो टॉपिक मैंने बताया उनकी लिस्ट बना लें, पक्का प्रश्न आपको समीक्षा अधिकारी में देखने को मिलेंगे। लगातार पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। धन्यवाद।